दोस्तों Yes Bank की बात के तो Stock के अंदर अब Current Lot आया है हमने देखाए कि बहुत जबर्दस Volume होए Friday के दिन काफी दिनों के बाद Volume में जो उच्छाल है वो ही सारा कर रहा है कि अब Yes Bank दोड़ने को तैयारे और क्यों न दोड़े Fundamentally Company बहुत मजबुत हो चुकी है आप ये देखे सकते हो एक के बाद एक Result बहुत ही बैतर आ रहे लगातार अगर आप देखे तो NPA से बार हो चुके है और NPA की Recovery भी हो रही है क्योंकि अभी पैसे आने बाकी है ये आपको पता ही होगा कि सिरफ 15% जो रकम है अफ्रन में मिल करी है ये सारी जो बाते साबित करी है कि Yes Bank अपनी पूरानी प्राइज के आसपा जा सकता है जो राणा कपूर के वक्त है यानि 400 के आसपा स्टॉक आराम से जा सकता है तो ऐसे में तो स्टॉक बहुत नीचे इन्वेस्मेंट करना चीए और ये जो तेजी नहीं बन पाई इ हीरे दे करके बेच रहे थे और इसी वज़े से शेर की प्राइस स्टेबल हुई थी 17 के आसपास लेकिन अब ये श्टॉक दोड़ने को तैयार है तो क्या इसमें इन्वेस्मेंट करना चीए जानने की कोसिस करेंगे इस वीडियो के मादिम से लेकिन फ्रेंट उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक बिल आइकोन दबा दीजिए ताकि जब भी निया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरू कीजिए चलो फ्रेंट्स वीडियो स्टा तेजी और BSE Sensex में भी लगबग 500 पॉइंट की तेजी थी यहाँ पे निप्टी 50 में 0.94% की जबरदस तेजी बनी है निप्टी बैंक की बात करें तो बादर के मुकाबले अच्छा था 44,436 के इस्तर पे 446 पॉइंट की बंपर तेजी यानि 1.02% दोड़ा निप्टी बैं की बात करें तो यहाँ पे देखें तो की 23,11942 के इस्तर पे 0.96% की तेजी यानि लगबग 1% के आसपास तेजी थी लेकिन Yes Bank ने तो कमाली कर दिया Yes Bank में 3% के आसपास की जबरदस तेजी बनी है श्टॉक की सुरूआद 16.85 पर हुई यानि सुरूआद पॉजिटिव देखें तो की गिरावट के साथ ट्रेड करता हो दिखें देगा और इसके पीछे वज़े यही कि अभी भी कुछ बड़े इन्वेस्टर जीनों ने लॉक इन प्रेडर के शेर अपने लेके रखें होते वो अब थोड़ा-थोड़ा बेच रहे अभी भी उनकी विक्वाली जारिया और इसी वज़े से यह नीचे लो में गया लेकिन जो खरीदारी के दमपे इसने 17.30 की हाई भी बनाई है 2.98% की तेजी के साथ में क्लोजिंद गिये तो काफी अच्छी बात है जल्दी यहां पे जबरदस्ती जाई और यह बॉली में आपको देखा दिगा पिछल बॉलीम का इसार है कि अब यहां पे इन्वेस्टर फिर से लॉट आए इसकी परफॉर्मस देखे अगर 28 सगस को श्टॉक 16.80 के आसपस था 0.3% की गिरावट हुई थी अगर 29 सगस की बात करें तो श्टॉक 16.85 के आसपस था 0.3% की फिर से तेजी बनी 30 सगस की बात करें त तो श्टॉक 16.80 के आसपस था कोई भी अपडाउन देखने को नहीं मिला तो आप यह देखी सकतो कि पिछले चार ट्रेडिंग सेसमें स्टॉक के इन्दर ठहराव से आ गया था यानि 0.3% की तेजी फिर 0.3% की गिरावट फिर तेजी और एक तरस से देखे तो श्टॉक मे FI ने भी बाजार में खरीदारी किये एक सितंबर को 15,219 कोड का उन्होंने काफी अच्छा निवेश किया है सामने 14,731 को बिसके बिकवाली किये तो उनका जो खरीदारी का आकड़ा निकल करा है वो 487 कोड का है जो पॉजिटिव है पिछले मेनों ने काफी बड़ी 488 कोड का उनका निवेश था सामने 8,593 कोड की बिकवाली किये तो खरीदारी का जो आकड़ा निकल किया है वो 2294 कोड का जो काफी बड़ा है और इसी वजह से बाजार में सांधार तेजी बनी अब यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे कि आपको पता होगी यस बैंक ने अपन परसेंट रखेंए उनको आप फ्रेंट मिली है तो यहाँ पर देखते हो कि करीब 6500 कोड का जो कर्ज का निप्टारा है सुबाच चंदरा ग्रूप के बीच में और यस बैंक के बीच में उसका निप्टारा हो चुका है तो यहाँ पर देखते हो कि अब यह जो लेटेस लेकिन अब इसका निप्टारा कर दिया गया जिसी फ्लावर्स और यस बैंक और सुबाच चंदरा के बीच में जो बातचीत हुई इस मीटिंग के दौरा जो अंत में जो फाइनल फैसला वह उसमें यह पूरा का पूरा जो 6500 कोड का कर्ज था उसको 1500 में सेटल्मेंट कर द कंडिशन बनाई है और वहां पर उस टम कंडिशन के इसाब से यह सौधा हुआ तो इसी वजह से सारे के सारे जो निप्टारे वह ऐसे ही होंगे तभी पैमेंट मिलेगा तो इससे यस बैंक को कोई नुकसान है क्योंकि और आप देखे तो जो रकम मिलनी है वही मिलने वाली पर यह जैसे जैसे रकम आएगी यस बैंक को मिलते जाएगी इसका यस बैंक को फाइदा होने वाला है अब इसमें जो सबसे बड़ी बात है कि जो पंद्रा सो क्रोड रूपे की रकम चुका है उसमें से जो उसका पंद्रा परसेंट का जो हिस्सा है वह तीस दिन के अंदर किया जाए जब तक पैमेंड होगा तब तक कंपनी में इससदारी बने रहेगी और उनका दखल चलेगा इसके अंदर अब यह बड़ी गुड़ी निकल के आ रही है यस बैंक ने एनाउंस किया है कि जो सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी यानिंए CBDC अब एप के उपर एव तो यस बैंक ने CBDC को UPI QR Code के साथ में एक तरह मर्ज कर दिया है उसके लिए सारी के सारी उस प्लेटफर्म को एविलेबल कर दिया जिससे QR Code के माद्यम से UPI के माद्यम से CBDC की जो भी ट्रांजेक्शन वो हो पाएंगे और अब डिजिटल करेंसी का जो कारोबार हो तेजी से तो ट्रायल बेस पे चार बैंकों को लिया गया था जिसमें जो बड़ी बड़ी चार बैंक है जिसमें ICIC BANK के साथ में YES BANK को भी सामिल किया गया था और यह बहुत बड़ी बात थी एक तरह से इनके लिए बड़ी जीत थी और अब उसका फल यहां पर मिलने लगा है कि तो अगे बढ़ा दिया है और जिस तरह से डिजिटल टेकनोलोजी में YES BANK तेजी से आगे बढ़ रही है आपको यह पता ही हमने डिसकस किया है कि हर तीन ट्रांजेक्शन में से UPI का जो ट्रांजेक्शन था वो YES BANK के मादियम से हो रहा है और यह इनकी बहुत बड़ी जीत है अगे बढ़ा है और आने वाले समय YES BANK और तेजी से अपने कारुबार को इसी तरह से आगे बढ़ाएंगे अब इस मौके पर देखो अजे राजन जो कंट्री है डिजिटल ट्रांजेक्शन बैंकिंग YES BANK है उनका कहना है कि UPI के मादियम से हमने CBDC प्लेटफॉर्म को एप बढ़ा एक benefit होगा वो अब अपने जो भी client है या customer है उनको digital currency के मादियम से भुकतान कर पाएंगे और यह बहुत बड़ी achievement है YES BANK की भी अब आप देखते हो कि record तोड़ volume हुआ है Friday के दिन YES BANK volume के मामले में नंबर दो पही था वोड़ा फोन के बाद में यह आप देख सकते हो काफी दिन के बाद हमें देखना को मिला है यहाँ पर कुछ बड़ी deal हुई जिनको डिसकस करते हैं सुबध 10 बचकर 7 मेरे पर 16.76 की प्राइस से 52,48,000 की बिक्वाली हुई उसके बाद 11 बचकर 19 मेरे पर 17.05 की प्राइस से 60,40,000 की बिक्वाली और हुई फिर 12 बचकर 22 मेरे पर 17.37 की प्राइस से यहाँ पर एक बहुत जबर्दस खरीदारी हुई 3,66,17,50 की बंपर खरीदारी हुई और यही सारा है कि कोई बड़े फंडा उसने बहुत भारी मात्रा में Yes Bank के शेर खरीदारी और अब है Yes Bank यहाँ से बिलकुल दौड सकता है यह स दबूत है इस बाद का कि यहाँ पर बड़े फंडा उसने खरीदारी शुरू कर दिये फिर 12 बचकर 31 मेरे पर 17.50 की प्राइस से 53,16,000 की एक बड़ी खरीदारी और वी उसके बाद 12 बचकर 38 मेरे पर 17.55 की प्राइस से 41,66,000 की फिर से एक प्रॉफित बुकिंग हुई फिर और वी इसके बाद 12 बचकर 31.50 मेरे पर 17.30 की प्राइस से 42,78,000 की एक बिकवाली और वी उसके बाद 23,30 मेरे पर 17.45 की प्राइस से लेकिन जिस से खरीदारी शुरू या क्रोडो शेर साथ में खरीदेगे वो इसार है कि इस टोक अब या पर दोड़ेगा तो लॉंग टम का नजरिया लेकर निवेस करें आने वाले समें श्टोक हो सकता है कि अपनी पूरानी हाई तोड़के एक नई हाई बनाने यानि की प्र तक्यू फ्रीम्